मुस्कुराइए इसलिए मध्धिप्रदेश में क्योंकि मध्धिप्रदेश तेजी से आगे बढ़ रहा है अब तो मुस्कुराइए क्योंकि मध्धिप्रदेश में हैं और मुस्कुराइए इसलिए क्योंकि मत्यप्रदेश तेजी से आगे पड़ रहा है इतना ही नहीं 15 महिने की जो कॉंग्रेस की सरकार साल 2018 में मत्यप्रदेश में रही उसके उपर भी निशाना साथते हुए सियम शिवराज सिंग चौहान दिखाई दिए सियम शिवरा होगे लेकिन उनका पैसा नहीं दिया साथ ही उन्होंने कहा कि प्रियंका गांजी अब जब मत्यप्रदेश आई हैं तो उन्हें इन तमाम सवालों की जवाब देने होंगे मुस्कराईए इसलिए मत्यप्रदेश में क्योंकि मत्यप्रदेश तेजी से आगे बढ़ रहा है और याद कीजिए वो दिन जब 2003 तक सिरिमान बंटा धार जी की सरकार हुआ करती थी ना पानी ना बिजली ना सलकें और सवा साल वो भी याद कीजिए जब किये गए वादे निभाए नहीं गए करजा माफियो बेरोजगारी भत्ताओ किसानों को समर्थन मुलक उपर बॉनस देना हो एक भी बादा कौंग रेस ने पूरा नहीं किया था उल्टे मैडम प्रियंका जी बेटियों की हम साधी करते थे साधीया तो हो गई उनका पैसा नहीं दिया जो सा देना की बंद कर दिया था बेटा-बेटियों को लैपटाप देते थे अच्छे नमबर लाते थे हमारी वो योजना बंद की संबल बंद की तीरत दरसन बंद की औरत और प्रदानमंतरी आवास की होजना के मकान चो गरीवों के उपर चछत देने का काम करते हैं कॉUNGरेस की स इन तमाम सवालों के साथ पोस्टर भी जारी किये हैं उस पर लिखा है कि मुस्कुराइए हम मध्य प्रदेश में हैं क्योंकि मध्य प्रदेश तेजी से आगे बढ़ रहा है आपको बता दे कि विधान सभा चुनाफ से पहले सियासी पारा मध्य प्रदेश में गर्मा गया है बड़े बड़े चहरे मध्य प्रदेश शाकर दोरे कर रहे हैं प्रियंका गांधी ग्वालियर पहुची और यहां पर भी पहुचकर उन्होंने खूब प्यक तरफ जहां बीजेपी की सरकार के उपर निशाना सादा वही सियम शुवराज सिंग चोहान 15 महीने की सरकार का सवाला देती हुए प्रियंका गांधी से सवाल करते हुए दिखाईती मध्य प्रदेश शुटी तमाम खबरों के बने रहे हैं प्रिक के साथ